ट्वेंटीथ सेंचुरी के मिडिल में हमने ये समझना शुरू कर दिया था कि dna के पास इंसान के विकास की कंप्लीट इंफॉर्मेशन होती है, जिसके बाद साइंटिस्टों ने ना केवल बीमारियों बल्कि genetic disorders, haemophilia, colour blindness जैसे और एनिमल्स की क्लोनिंग पर भी रिसर्च करना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से आगे आने वाली जनरेशन को इन जेनेटिक डिसऑर्डर्स का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो चलिए जानते हैं आज की इस वीडियो में dna की हिस्ट्री और इसके कंप्लीट फंक्शंस के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं dna के बारे में। हमारे शरीर में आरबीसीज यानी रेड ब्लड सेल्स को छोड़कर हर एक सेल में dna या जेनेटिक कोडन मौजूद होता है, जिसकी वजह से हम और जानवरों से अलग ह्यूमंस बनते हैं। एक dna में complete life process, evolution, growth, breeding, function के लिए कमांड होती हैं। अगर इंसानों के शरीर में मौजूद कंप्लीट dna को सुलझाया जाए तो ये इतना लंबा होगा कि पृथ्वी से सूरज तक 300 बार आया और जाया जा सकता है। और लगभग 99% इंसानों का dna सेम होता है, सिर्फ 1% की वजह से हम और आप लोग अलग होते हैं। ज़्यादातर प्लांट्स और एनिमल्स में dna प्रोटीन के साथ बहुत कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर के रूप में पाया जाता है और इसी प्रोटीन की वजह से हम अपने शरीर में माइटोकॉन्ड्रियल dna यानी एमटी dna बना पाते हैं, जो सिर्फ हमें अपनी माँ से प्राप्त होता है। तो अब बात करते हैं dna के स्ट्रक्चर के बारे में। आमतौर पर dna न्यूक्लियोटाइड्स का एक डबल स्ट्रैंड पॉलीमर होता है, जिसके दोनों स्ट्रैंड में से हर एक पर एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और थायमिन जैसे बेसिस लगे होते हैं और इन चारों बेसिस का सीक्वेंस कोडॉन बनाता है। फ्रेडरिक मिशर ने 1869 में dna की खोज की थी, लेकिन 1943 तक ये नहीं समझ पाए थे कि dna एक सेल जेनेटिक मटेरियल होता है। उस समय से पहले सिर्फ ये माना जाता था कि ओनली प्रोटीन ही सारी इंफॉर्मेशन को स्टोर करके रखता है। अब बात करते हैं dna के फंक्शंस के बारे में। dna के फंक्शंस को जानने के लिए सबसे पहले इसे अलग किया गया और इसके केमिकल फॉर्म को खोजा गया, जिसके बाद ये पता चला कि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाने वाला जेनेटिक मटेरियल dna होता है और जो dna सेगमेंट्स मैसेज को ट्रांसफर कर रहे थे उन्हें जीन कहा गया था। प्लांट्स और एनिमल्स जैसे यूकैरियोट्स में dna न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट होता है और जबकि बैक्टीरिया और अकाइया जैसे प्रोकैरियोट्स में dna सेल के साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट होता है। आप लोग ये सोच रहे होंगे कि इतना सारा dna हमारी बॉडी में कैसे स्टोर रह सकता है, तो फिर देखिए हिस्टोन और इसके जैसे कई प्रोटीन्स dna को अपने साथ पैकेजिंग कर कर या फिर चिपका कर रखते हैं और dna में हुए नुकसान की मरम्मत भी करते हैं। अगर ये प्रोटीन्स हमारे शरीर में प्रेजेंट नहीं होंगे तो ये dna हमारे शरीर में म्यूटेशंस का रीजन बन सकता है और करीब इंसान का एक ग्राम dna गूगल और फेसबुक के सारे डाटा को स्टोर कर कर रख सकता है और इसे बढ़ाकर दो ग्राम कर दिया जाए तो ये दुनिया की सारी डिजिटल इंफॉर्मेशन को स्टोर कर सकता है और करीब इंसानों का 98% dna चिंपैंजीन्स और इसके जैसी कई प्रजातियों के साथ मैच करता है। और इंसानों का 85 परसेंट dna चूहों के साथ, 40 परसेंट dna फ्रूट फ्लाइज के साथ और 41 परसेंट dna केले या उसके पेड़ के साथ मैच करता है। अगर आपको ये वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी हो तो इसे लाइक करें और ऐसी और वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए हमें कमेंट कर कर बताएं। तब तक के लिए धन्यवाद।